Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Gujarat gas की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे, जो कि गाइस यहाँ पे ऑडिटेड, स्टैंडअलोन, कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का। साथ में 5.66 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का एक डिविडेंड, जो कि फाइनल डिविडेंड भी रिकमेंड किया गया, एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल रिजल्ट्स पर। पहले गाइस कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। नंबर्स की बात करें, करोड़ में दिए गए हैं। इनकम है 4324.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 4107 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 4105.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 3830.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3810.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 3628.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जबकि quarter on quarter year on year के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया। लेकिन इस बार कंपनी को एक्सेप्शनल आइटम्स में 55.6 करोड़ का गेन हुआ था। इसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट 550.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 297 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 477.9 करोड़ का प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों के ऑपरेटिंग प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। नेट प्रॉफिट 410.4 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 221 करोड़ का, मार्च में 370.5 करोड़ का, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। EPS 5.96 रुपीज़ का, जो कि पिछले quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट कंपनी बहुत स्ट्रॉन्ग पेश किया। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में 16,399 करोड़ का इनकम है, 23 क्वार्टर में 23 फाइनेंशियल में 17,407 करोड़ का, जबकि इनकम में बहुत ज़्यादा फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 14,920 करोड़ का, 23 में 15,382.7 करोड़ का। एक्सपेंस भी डिक्रीज किया, लेकिन उतना ज़्यादा डिक्रीज नहीं हुआ। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 1534.5 करोड़ का, 23 में 2024.7 करोड़ का डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 1143.7 करोड़ का और 23 में 1528 करोड़ का, जो कि नेट प्रॉफिट में भी डाउन देखने को मिल रही है। ईपीएस 16.61 रुपीज़ का 23 से बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का यहाँ पे अगर देखा जाए तो क्वार्टर एंडेड तो बहुत अच्छी ग्रोथ है, लेकिन फाइनेंशियल ईयर एंडेड में उतना ही ज़्यादा डाउन देखने को मिल रहा है, क्योंकि क्वार्टर एंडेड में ग्रोथ है और फाइनेंशियल ईयर एंडेड में डाउनफॉल देखने को मिला है। अब अगर हम बात करें एक्सेप्शनल आइटम्स के बारे में, तो देखिए कंपनी को जो एक्सेप्शनल आइटम्स में जो गेन हुआ है ना, यहाँ पे पॉइंट नंबर 4, जो कि कंपनी को जो है लगभग 55.69 करोड़ का pertains to write back of provisions made in earlier periods for trade margin on sales of CNG, मतलब कि सीएनजी के सेल पर जो है सो ट्रेड मार्जिन के लिए अर्लियर पीरियड्स के लिए जैसे प्रोविजन का राइट बैक किया गया है, जो कि 55.6 करोड़ का, और ये सेटलमेंट किया गया ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के साथ, और इसीलिए गाइस कंपनी का जो है सो एक्सेप्शनल आइटम्स में गेन हुआ और इसी कारण से प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है। अगर हम इसके स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करें, इनकम में 24.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 4107 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 4105.6 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 3830 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3810 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 3628.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों में एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 594 सॉरी 549.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 296.4 करोड़ का, मार्च में 476.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट था, जो कि quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 409.5 करोड़ का और सब दिसंबर में अगर देखा तो 220 करोड़ का, मार्च में 369 करोड़ का, quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 5.95 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। वहीं अगर हम बात करें गाइस इसके शेयर का, तो देखिए कंपनी का सिर्फ फाइनेंशियल ईयर एंडेड के प्रॉफिट में डाउन है और इनकम में डाउन, बट क्वार्टर एंडेड में इंक्रीज किया। शेयर 548.2 रुपीज़ पे क्लोज किया, 2.3% का एक बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिला है, पॉजिटिव प्रॉफिट मिला है। और लेकिन थ्री मंथ में 11% का कंपनी जो है लॉस देखने को मिल चुका है, सिक्स मंथ्स में 31% का प्रॉफिट दे चुका है। तो गाइस कंपनी का शेयर जो है बहुत ज़्यादा डाउन देखने को मिल चुका है। तो अगर आप इसके शेयर्स में Investment करना चाहते हैं गाइस फ्रेश एंट्री, तो आप इसमें ले सकते हैं। अगर आप इसको होल्ड करना चाहते हैं लॉन्ग टर्म में, तो आप इसको होल्ड भी कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी ऑलरेडी बहुत ज़्यादा सपोर्ट ले चुका है, तो यहाँ से आप एंट्री कर सकते हैं। तो हम लोग वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.